हरिओम। जन्मना जायते शूद्रः संस्कारात् द्विजुच्यते। जन्म से हम शूद्र होते हैं, सभी शूद्र होते हैं। क्षुद्र यानी छोटा भी होते हैं, आकार में छोटे होते हैं, और दूसरे बड़ा होने की संभावनाएं उसमें हैं, इसलिए भी वो शूद्र होता है। फिर जब हमें संस्कार मिलता है, विद्यारंभ संस्कार मिलता है, और बड़े होते हैं तो फिर ब्रह्मचर्य का संस्कार मिलता है, और बड़े होते हैं गृहस्थ का संस्कार मिलता है, और आगे चलते रहते हैं। तो संस्कार की जब शुरुआत होती है बच्चे की, जात कर्म संस्कार, वहाँ से बच्चे का निर्माण शुरू हो जाता है। यूं तो उससे भी पहले होता है, जब गर्भाधान संस्कार होता है, यानी धरती में बीज रखा जाता है, वो एक वातावरण है जो उस बीज को सही और पूर्ण रूप में विकसित होने का अवसर देता है। अगर हम अच्छे किसान नहीं हैं तो फिर ऐसे बीज फेंक आते हैं खेत में, कोई उग गया, कोई नहीं उग गया, कोई उग करके क्योंकि धरती में पूरी जड़ पाने का उसे अवसर नहीं मिला, ऊपर से थोड़ा सूख गया, फिर ख़त्म हो गया, कोई भाग्यवश उग गया। लेकिन अगर जो कृषि पद्धति है उससे टेक्नोलॉजी के साथ हम खेती करते हैं तो फिर एक भी बीज व्यर्थ नहीं जाता। बिल्कुल इसी तरह से संस्कार बच्चे को गर्भाधान के साथ मिलता है और उसी के अनुसार वो विकसित भी होता है। आज अगर मैं ये कहूँ कि संस्कार विहीन समाज की तरफ हम बढ़ रहे हैं, तो ये शब्द बुरा तो लग सकता है, लेकिन इसकी सच्चाई से आप इनकार नहीं कर सकते। मैं अपने बारे में सोचता हूँ कि जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तब ये शुरू हो चुका था, अब तो बहुत बढ़ चुका।
तो हमारे जो इंग्लिश के प्रोफेसर थे, तो मैं अपने शिष्टाचार, अपने संस्कार की वजह से मैं जा कर के जब उनके चरण स्पर्श करता तो बहुत से लोग तो इस घटना को बड़े अजूबे से देखते थे, लेकिन फिर भी उस ज़माने में कुछ लोग थे जो पैर छूना अपना संस्कार मानते थे कि हम झुकेंगे तो फिर भरेंगे भी। घड़े को भी अगर समुद्र में, नदी में झुकाया ना जाए तो उसमें जल नहीं भरेगा। झुक करके समुद्र की महानता को स्वीकार करके, नदी की महानता को स्वीकार करके वो घड़ा जब जाएगा तो वो घड़ा जल से भर भी जाएगा और जल थल एक भी हो जाएगा। मैं जब उनके गुरुजी के, हमारे इंग्लिश के गुरुजी थे, तो मैं जब उनके पैर छूता तो वो कूद के एक तरफ हो जाते थे। No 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 no, leave this oriental hospitality. मैं विद्यार्थी था, लेकिन मैं उनसे कहता, मैंने गुरुजी इसको हॉस्पिटैलिटी, औपचारिकता मत कहिएगा, ये हमारा अधिकार है और हमारी सुपात्रता हम बन जाए, हम ये चाहते हैं। आज इतना दूर चले गए कि हम इनको ढकोसला कहने लगे। किसी को देख करके खड़ा होना, बुज़ुर्गों के पैर छूना, घर आने वाले अतिथि को या रास्ते में कहीं हमसे बड़े मिल जाएं तो उनको प्रणाम करके उनका स्वागत करना, किसी बुज़ुर्ग के लिए अपनी सीट छोड़ देना, किसी भूखे को अपनी थाली में से आधा दे देना, ये सब हमारे संस्कारों की देन थे। लेकिन अब ऐसा थोड़ा कम दिखने को मिलता है। लेकिन एक बात देखिए, जिस बच्चे में आज भी आपने इस चीज़ को डाल दिया तो आप ये महसूस करते होंगे कि उसका विशेष दर्जा समाज में बन जाता है। सब लोग उसको प्यार करते हैं क्योंकि संस्कार की देन है ये, और संस्कार बोलते हैं, आगे तक बोलते हैं, जीवन भर बोलते हैं। तो बच्चों को ज्ञान दें, बच्चों को धन भी दें, बच्चों को गाड़ी, बंगला, संपत्ति दें, लेकिन अगर उसको संस्कार देने में चूक गए, व्यवहार देने में चूक गए, आचरण उनका सुधारने में चूक गए, तो वो सारा दिया हुआ मटियामेट हो जाएगा। इसको निश्चित रूप से जानें। और जीवन की हर घटना, हर मोड़ संस्कार से प्रभावित होता है।
इस बात से हम गर्व करना सीखें कि हमारा देश, आज तो विज्ञान भी इसको प्रभाव प्रमाणित कर रहा है। अभी हरियाणा में खुदाई हुई तो पता चला कि कितनी पुरानी सभ्यता हमारी है कि जो मोहनजोदड़ो हड़प्पा की बात है तो वो सब कुछ यहीं भारत भूमि से ही हुआ। चाहे वो नगर निर्माण की सभ्यता है, चाहे वो भवन निर्माण की सभ्यता है, चाहे वो पात्रों के निर्माण की सभ्यता है और जीने की सभ्यता है, उसको दुनिया ने सीखा। स्वम स्वम चरित्रम शिक्षेरन पृथ्व्या सर्वमानवा। पूरे पृथ्वी के लोगों ने तब भी सीखा, आज भी सीख रहे हैं। जितना आप अपने संस्कारों की तरफ लौट रहे हैं, उतना दुनिया आपकी तरफ आशा से देख रहा है, आपकी वैल्यू बढ़ रही है। वैल्यू तो है आपकी, लेकिन इसलिए हम उसे भूले बैठे थे कि हम ही भूले थे कि हमारे पास कोई वैल्यूएबल चीज़ है, और हमारे पास जो वैल्यूएबल चीज़ है वो है हमारा ज्ञान और संस्कार। तो संस्कार से दूसरा जन्म जैसे व्यक्ति को मिलता है, तो बच्चों को संस्कार दें, उनको जन्म दिवस अपने तरीकों से मनाएं, उनका जो ब्रह्म मुहूर्त में जागरण एक स्वभाव रहा, आधार रहा हमारे स्वास्थ्य का और हमारे प्रबुद्ध होने का। अगर हम स्वस्थ रहना चाहते हैं, तेजस्वी रहना चाहते हैं, बलिष्ठ रहना चाहते हैं, निरोग रहना चाहते हैं, तो कितनी भी टेक्नोलॉजी आ जाए, आपको उस ऊर्जा के अजस्र स्रोत सूर्य से पहले जगा हुआ होना ही चाहिए। ये बात अगर बच्चों को हम सिखा पाते हैं। इसके अलावा मैंने कहा कि उनके जो प्रतिदिन के स्वभाव हैं कि बड़ों का आदर कैसे किया जाए, किस तरह से हम बैठ कर के भोजन करें, किस दिशा की ओर मुंह करके पूजा उपासना अर्चना हो, तो ये सब ऐसा ढकोसला क्यों लगता है? इसलिए कि हम उसके बारे में जानते ही नहीं। तो जानते नहीं तो ये लगता है कि भाई दिस इज़ जस्ट हॉस्पिटैलिटी, ये तो एक परंपरा है, बाकी हमें पता तो है नहीं इसके बारे में। तो हमें पता नहीं है तो ये दोष आपका है। हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे ऋषियों ने जो कुछ हमें बना करके दिया, एक उन्होंने डिसिप्लिन बना दिया हमारे लिए, आचार संहिता बना दी, कोड ऑफ कंडक्ट बना दिया, तो उसको हम जानते नहीं, इसलिए उसकी उपेक्षा मत करिए, बल्कि जानने की कोशिश करिए, एक्सपेरिमेंट कीजिए कि अगर हम उस पर चलते हैं तो क्या बदलाव आता है। तो इस आधार पर ही सीखिए। केवल अपनी अज्ञानता की वजह से हम अपनी दौलत को ये कह दें कि ये कुछ नहीं है, ये हमारा दुर्भाग्य होगा। अभी तक तो अज्ञानता थी, तो हम अज्ञानता से ज्ञान की तरफ बढ़ें, बुद्धत्व की तरफ बढ़ें, दुर्भाग्य की तरफ न बढ़ें। बच्चों को ठीक से संभालना हमारी जिम्मेदारी, बच्चों को वर्तमान में पैर जमा करके सिखाना हमारी जिम्मेदारी, लेकिन वो पैर कहाँ जमे हों? इस धरती पर जो संस्कारों की धरती है, जो सभ्यता की धरती है, जो शिष्टाचार की धरती है, जो बिंदु से सिंधु होने की धरती है, जो आत्म से परमात्म होने की धरती है, उस पे जीना सिखाएं। उन संस्कारों से उन्हें जोड़ कर के रखें, तब वो सही मायने में अपने स्वरूप के प्रतिनिधि होंगे, जिनसे वर्तमान तो उनका संवरेगा, लेकिन आने वाले समय के लिए वो टॉर्च बेरर होंगे, वो मार्गदर्शक होंगे, पथ प्रदर्शक होंगे। तो अपनी सभ्यता को भूले नहीं, अपने तौर तरीकों को भूले नहीं, और बस जड़ से जुड़े रहें तो आसमान तक भी जाएंगे, जड़ से जहान तक जाएंगे।